हेलो प्यारे बच्चों, Edu Villa Point चैनल पर आपका स्वागत है। तो देखिए, आज जो class 9th की, class 9th का पेपर था ना morning shift का, तो उसकी मार्किंग स्कीम आ चुकी है। आप लोग देखिए ध्यान से, मैथ्स का नाइन्थ का है ये। तो सीधे आंसर मैं आपको बता रही हूँ, आप मैच कर लीजिएगा। तो question number one, question number one का आंसर है फोर रूट थ्री, ठीक है, आप अपने क्वेश्चन में मैच कर लीजिए। टू का आंसर इनफाइनाइट होगा, अनंत। तीन का है माइनस नौ, माइनस दो, फोर का नौ, पाँचवें का सेवेंटी फाइव डिग्री, छठे में स्क्वायर है, हिंदी में वर्ग लिखा होगा हिंदी मीडियम वालों के लिए, सातवें के लिए दो और आठवें के लिए three x minus y equal to zero. तो सी ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ के लिए देखिए सेवेंटी डिग्री है और टेंथ के लिए ऑप्शन है थ्री, ठीक है, थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड जो पार्ट होता है चतुर्थांश में तीसरा है ये। इलेवंथ के लिए नाइन्थ, ट्वेल्थ के लिए डायमीटर, व्यास बोलते हैं हिंदी में इसको, और थर्टीन का है सौ रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, फोर्टीन का है बारह सेंटीमीटर, फिफ्टीन का है पंद्रह से पच्चीस के बीच का वर्ग अंतराल है ये। तो ये सारे एमसीक्यू वाले एक नंबर वाले क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। सोलह का साठ और सौ डिग्री आएगा, सत्रह का A greater than zero, B less than zero, अठारह का चार होगा और उन्नीसवें में डी ऑप्शन होगा, डी ऑप्शन को आप ध्यान से देख लीजिएगा, बीसवें में ए ऑप्शन होगा, ठीक है। तो ये बीस क्वेश्चन हो गए। अब सेक्शन बी की बारी है। सेक्शन बी में देखिए इक्कीसवें क्वेश्चन का ये सॉल्यूशन है, ऊपर वाले का जो ऊपर वाला क्वेश्चन आया हुआ ना, दो पार्ट है इसके अंदर, ध्यान से देखिएगा आप। तो ये सॉल्यूशन है ऊपर वाले पार्ट का, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये मैं जल्दी बता रही हूँ, सॉल्व करके नहीं बता रही, सॉल्व बाद में बताएँगे, फिलहाल आपको आंसर बताया जा रहा है मार्किंग स्कीम। तो अगर आपको पूरा सॉल्व देखना है पेपर तो आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में आप देख लीजिएगा ज़रूर, नेक्स्ट वीडियो आने वाली है जल्दी इसी की, तो पूरा सॉल्यूशन मिलेगा उसके अंदर। तो चैनल पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सेकंड के जो ऑप्शन का आंसर ये है, बाईसवें का देखिए दोनों दे रखा है, ऊपर वाले क्वेश्चन का ये आंसर है, नीचे वाले का ये है, ठीक है। और ये जो है मार्किंग स्कीम का मतलब ये होता है कि ये बताया गया कि इन चीज़ों को आपको ज़रूर लिखना है, लेकिन पूरा एक्सप्लेनेशन ज़रूर करना है, ठीक है। नाउ तेईसवें क्वेश्चन में देखिए मिरर इमेज जो है एक्स एक्सिस के हाथ ये वाली, इसकी जो है मिरर इमेज बनेगी, वाई एक्सिस के हाथ ये वाली, मतलब कोई पॉइंट अगर एक्स पे है तो वाई एक्सिस पे ये इमेज बनेगी। तो आपको ये दोनों आपको ध्यान में रखना, लिखना ज़रूर है। अगर आपने लिखा है तो आपके मार्क्स मिल जाएँगे, ठीक है। ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का आपको इस तरह से सॉल्व करना है, तो एक्स की वैल्यू सिक्सटी डिग्री आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी फाइव देखिए, ट्वेंटी फाइव का ये सोल्यूशन है, ठीक है। नाउ स्क्रीनशॉट लेते रहिए। ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में करेक्ट रिप्रेजेंटेशन आपको देना है, मतलब जो पूछा गया उसका पूरा सॉल्व करना है। यहाँ पे नहीं बताया गया, लेकिन जो भी तरीका है सॉल्व करने का आप उसे करेंगे। अब आगे आते हैं ट्वेंटी सिक्स के बाद ट्वेंटी सेवन पे आते हैं। ट्वेंटी सेवन में देखिए एल की वैल्यू पहले निकालेंगे, ठीक है। तो पहले एल की वैल्यू निकाली गई, कर्व सरफेस एरिया कोन का होगा ये। तो अब सी एस से निकालना है, कैप का कैप कोन के शेप में होता है, एक कैप का निकालेगा फिर फाइव कैप का। इसके और ऑप्शन में देखिए क्या दे रखा है, और ऑप्शन पे ध्यान से देखना है आपको। Volume four by three pi r cube, ये आंसर आ गया। किसका ये फॉर्मूला? गोले का है ना, ठीक है। फिर डेंसिटी, डेंसिटी के लिए आपने इसको टेन से मल्टीप्लाई किया है। तो अब आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी एट का आंसर इस तरीके से करना है, ट्वेंटी एट क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। तो यहाँ पर ए और बी की वैल्यू निकाली गई है। मैं आपको बता देती हूँ, जब आपका सोल्यूशन आ जाता है ना तो ए हो जाता है आठ, ठीक है, और थ्री रूट सेवन इक्वल हो जाएगा बी रूट सेवन। तो ये रूट सेवन से रूट सेवन कट गया, बी की वैल्यू थ्री आ गई। तो इस तरह से ए और बी की वैल्यू निकाली जाती है। यानी रैशनलाइजेशन परिमेयकरण तो आपको करना ही है, सॉल्व करके भी दिखाना है, कंपेयर किया गया, ठीक है ना। ट्वेंटी नाइन का सोल्यूशन आप देख लीजिए, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन ये वाला है, और ये तो वैसे सिलेबस में नहीं था ये फार्मूला, बट ये दिया गया है, तो हो सकता है आपके टीचर आपको मार्क्स भी दे दे, क्योंकि ये ये तो कटा हुआ था सिलेबस से, अब ये क्यों दिया गया है तो देखना पड़ेगा, ठीक है। थर्टी एट में एनी थ्री करेक्ट सॉल्यूशन लिखना है, जो भी क्वेश्चन पूछा गया है तो उसके बारे में कोई भी तीन लिखने हैं। थर्टी वन का ये आंसर है, ए बी सी की वैल्यू, फिर एस निकाल लेंगे आप, एस के बाद एरिया ऑफ ट्रायंगल यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल हीरोन फार्मूले से है ये, ठीक है। इसके और ऑप्शन में देखिए यहाँ पे एक्स की वैल्यू पहले निकालेंगे, एक्स फाइंड आउट करके फिर ए निकाल लेंगे, ठीक है। क्लियर हो गया। ए बी सी दे रखा है आपको, मतलब A B C find out करके फिर एरिया निकाल लेंगे ट्रायंगल का। फॉर्मूला कौन सा लग रहा है बच्चों? हीरो सूत्र लग रहा है, यानी हीरोन फॉर्मूला लग रहा है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। थर्टी टू क्वेश्चन की बारी आती है। थर्टी टू क्वेश्चन में देखिए A plus B whole cube और A minus B whole cube का फॉर्मूला लिखते हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। कौन से क्वेश्चन को? ये क्वेश्चन को। आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे इसमें ये कट जाएगा। देखिए ये वाला इससे कट गया जब आप सॉल्व कर रहे हैं, और ये वाला इससे कट गया, तो जो बच गया वो आंसर है आपका, ठीक है। होप आपने सही किया होगा। थर्टी थ्री की करेक्ट फिगर ये है। करेक्ट फिगर बनाते हुए एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, और उसके बाद लास्ट में ये देखिए स्क्रीन लेती रहिएगा आप, एक्स की वैल्यू जैसी फाइंड आउट हो जाती है यहाँ पे, इस तरीके से सोल्यूशन है ये। तो आप उसके बाद जीवा जीवा निकालनी थी इसके अंदर, जीवा ए बी की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। जीवा ए बी की वैल्यू डबल हो जाती है जीवा, तो इस चित्र को आप ध्यान से देखिएगा। अच्छा नेक्स्ट उसका और ऑप्शन में करेक्ट फिगर ये वाली है, ठीक है। अब इस करेक्ट फिगर में आपको वैल्यू किस चीज़ की निकालनी थी, वही देखिए फॉर्मूला क्या है, आप देख रहे हैं ना हीरोन फॉर्मूला लग रहा है इसमें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और साथ में एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है half into base into height, तो दोनों को बराबर रख देंगे, हीरोन फार्मूला वाला एरिया वाला और ये वाला एरिया, दोनों को बराबर रखेंगे तो आपकी वैल्यूज़ ये आ जाएगी।
या बराबर जो भी आंसर आपका आ रहा है उसको आप यहाँ रखेंगे। देखिए ये आया हुआ है, बराबर रखने पे ही आया ये ये हीरोन फार्मूला से एरिया आ गया, मैं आपको दिखाती हूँ। ये हीरोन फार्मूला से आ गया बारह, और half into base into height होता है ये फार्मूला, तो हाफ बेस फाइव दे रखा होगा और हाइट जो भी है, तो इस तरह से आप इसको इधर उधर करते हैं, सॉल्व करते हैं तो आंसर आ जाता है। फिर डिस्टेंस रेशमा और मनदीप के बीच में एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन बुक में आप देख सकते हैं। थर्टी फोर में करेक्ट ग्राफ बनाना है आपको, और थर्टी फाइव सेकंड क्वेश्चन के आंसर में ये ऑप्शन है, ये आंसर है कि पैंतीस बच्चों ने चालीस नंबर से कम मार्क्स लिए, ठीक है। अच्छा, इसके और ऑप्शन में करेक्ट ग्राफ बनाना है, करेक्ट क्लास मार्क लिखनी है आपको। तो ये हो गया ये वाला क्वेश्चन। थर्टी फाइव का देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लीनियर पेयर वाला क्वेश्चन है, क्योंकि लीनियर पेयर होगा तो यहाँ से बी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। बी की जैसे ही वैल्यू है तो बी से आप सी की वैल्यू निकाल लीजिए और फिर ए की वैल्यू निकाल लीजिए। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब ई पार्ट केस स्टडी वाला है, केस स्टडी में देखिए सिक्स का आंसर होगा ट्रायंगल ए सी डी, थोड़ा सा नीचे कर देती हूँ क्योंकि ये बार बार हो जाता है। ट्रायंगल ए सी डी, सेकंड में आएगा triangle B P D and C P D, और थर्ड में होगा दोनों ट्रायंगल का कंपैरिजन किया गया, दोनों को सर्वांगसम यानी कि कॉन्ग्रुएंट सिद्ध किया गया है। और ऑप्शन में देखिए, और ऑप्शन में ये है ए नाइन्टी डिग्री, बी और सी बराबर, तो दोनों फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव के आ गए। अब आते हैं थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का फर्स्ट पार्ट का आंसर होगा एल की वैल्यू ट्वेंटी फाइव डिग्री, कितनी होगी ट्वेंटी फाइव डिग्री, क्लियर हो गया। और सी एस से आप लेंगे पाई आर एल, कोन का सी एस से होता है, ये कोन है इसका C S A pi R L होता है। एल की वैल्यू पुट करते ही इसका कर्व सरफेस एरिया आ जाएगा, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। फिर टोटल एरिया कितना आएगा, 550 को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 20 होंगे ज़रूर, जो भी दे रखा है उसके अंदर। फिर कॉस्ट बोला गया तो कॉस्ट के लिए आप फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे। इसके और ऑप्शन का आंसर आपका ये है वॉल्यूम ऑफ कोन, ठीक है बच्चों। आप देखिए इसके बाद ये थर्टी एट का आंसर है वन टू थ्री, तीनों पार्ट के आंसर आप देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, सारे ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इसके और ऑप्शन का भी आंसर है पी दस की वैल्यू, पी जीरो की वैल्यू, फिर पी दस में से पी जीरो को घटा दिया गया है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आ गया बच्चों तो आपको जो भी नेक्स्ट पेपर है उसके लिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि नेक्स्ट पेपर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता दूं। और साथ में अगर वीडियो अच्छी लगी है तो Edu Villa Point जो है, जो हमारा चैनल है, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं, बाय।